यात्रीगण कृपया ध्यान दीजिए, गाड़ी नंबर दो दो आठ दो सात पूरी सूरत एक्सप्रेस चार नंबर प्लेटफॉर्म पर कुछ ही देर में आने वाली है। पाठकगण भी कृपया ध्यान दीजिए। व्यथा और उत्सुकता को लिए दोपहर से ही ब्रह्मपुर रेल स्टेशन में इंतजार में बैठा था दीनबंधु। सुबह से ही गांव से निकल पड़ा था। दोपहर तक स्टेशन में पहुंच गया था। ट्रेन के आने की घोषणा सुनकर दीनबंधु का मन प्रसन्न हो उठा। आखिरकार दीनबंधु के इंतजार को खत्म करते हुए ट्रेन आ गई। रात के आठ बजकर पचपन मिनट पर सूरत एक्सप्रेस पहुंची थी ब्रह्मपुर स्टेशन में। अपने सामने ट्रेन को देखकर मन में खुशी की एक लहर फैल गई। किसी यात्री को छोड़कर ट्रेन छूट न जाए, इसलिए ट्रेन के रुकने से पहले ही डिब्बे के अंदर घुसने के लिए यात्रियों में धक्का मुक्की आरंभ हो गई। ट्रेन के सभी डिब्बों में लोग खचाखच भरे हुए थे। दीनबंधु के सामने जो डिब्बा रुका उसमें वह चढ़ गया। ज्यादा भीड़ के कारण वह अंदर घुस नहीं सका। दरवाजे के पास ही वह खड़ा रहा। सुबह से ही खाने पीने का ठीक ठिकाना नहीं था। अपने थके मांदे बदन को आराम पहुंचाने के लिए वह दोनों आंखों की पुतलियों को घुमाने लगा। सीट की संख्या से यात्रियों की संख्या ज्यादा थी। यात्रियों के शोर शराबे के बावजूद पाँच मिनट बाद ट्रेन छूटने लगी। धीरे धीरे ट्रेन की गति तेज होती गई। शरीर थका हुआ था और मन बोझिल। झरोखे के बाहर से आ रही हवा के झोंकों से आंखों में नींद उमने लगी। उसने डिब्बे के फर्श पर निगाह डाली। मूंगफली के छिलके, केले के छिलके, संतरे के छिलके, फटे अखबारों के टुकड़े, पान मसाले के कटे हुए गुटके चारों ओर बिखरे हुए थे। ऊपर अंगोछा बिछाकर वह बैठ गया। जी आर पी पुलिस ने आकर दरवाजे को बंद करते हुए पूछा, यह आरक्षण का डिब्बा है, तेरा आरक्षण है क्या? दीनबंधु ने हाँ हाँ कहकर सिर हिलाते हुए सम्मति प्रकट की और परीक्षक को टिकट दिखाया। टिकट परीक्षक ने लाल आंखें दिखाते हुए कहा, टिकट होने से क्या होगा? ये संरक्षण डिब्बा है, समझे? बाथरूम से लौटते हुए एक यात्री ने एक और सहयात्री से टिकट परीक्षक और पुलिस की ओर इशारा करते हुए कहा, भाई, भारतीय रेल के ये संरक्षण डिब्बे धर्मशाला के समान हैं। सहयात्री के कहने का मतलब था कि यह बात टिकट परीक्षक और पुलिस बाबू तक पहुंचे। यात्री की शिकायत को सुनकर पुलिस ने दीनबंधु से पूछा, तुम कहाँ जाओगे? दीनबंधु ने उत्तर दिया, सूरत। पुलिस ने कहा, आगे आंध्र की पुलिस छोड़ने वाली नहीं है, वे तुझसे जरूर जुर्माना वसूल करेगी। अगले स्टेशन विजयनगरम में गाड़ी आधा घंटा रुकती है, वहीं उतरकर साधारण डिब्बे में पहुंच जाना। दीनबंधु को ताकीद करते हुए पुलिस और टिकट परीक्षक भीड़ में आगे की ओर बढ़ चले। दीनबंधु को काफी थकावट महसूस हो रही थी। थैले को तकिया बनाकर वह लेट गया। ट्रेन जितनी तेजी से आगे की ओर भाग रही थी, दीनबंधु का मन उतना पीछे की ओर लौट आ रहा था।
जीवन की तमाम घटनाओं को वह याद करने लगा। एकांत दुख और दर्द से उसकी आंखें छलछला उठी। उसकी उम्र अब मेहनत करके धन कमाने की थी ही नहीं, फिर भी वह परिस्थितियों से मजबूर होकर सूरत जा रहा था। मन तीस साल अतीत की ओर लौटने लगा। वह पिछले तीस वर्षों से सूरत में एक मजदूर के रूप में काम करता आया है। उसके पैदा होते ही माँ उस पार चल बसी। घर में पिता और वह रह गए। खाने पीने की परेशानी थी। बड़े होने के बाद सभी अपने लोगों ने उपदेश देते हुए कहा, दीनबंधु की शादी करवा दो तो बाप बेटे दोनों को दो जून मुट्ठी भर खाने को मिल जाया करेगा। पच्चीस साल की उम्र में उसी गांव की लड़की बनिता से उसकी की शादी हुई थी। गांव में मजदूरी करके वह तंग हाल में अपना परिवार चला रहा था। पिताजी की मौत के बाद दीनबंधु अपने परिवार के साथ अपने ही राज्य के एक महानगर में मजदूरी करने आ गया था। शहर के छोर पर एक झोपड़ी में रह रहा था। वह रोज पक्का घर बनाने जाता था, लेकिन उसकी झोपड़ी का छप्पर घास फूस का था। वह रोज दीवारों पर सीमेंट और मार्बल चिपकाता था, लेकिन उसकी झोपड़ी की पुताई गोबर और मिट्टी से होती थी। शहर के लेनिन चौक में रोज इंसानों का मोल भाव हुआ करता है, इसलिए उस चौक में मजदूरों का जमावड़ा होता है। वह चौक तब्दील होता है इंसानों की मंडी में। रोज वहां मजदूर सुबह सुबह आकर डेरा डालते हैं अपना गुजारा करने के लिए। वह मंडी पेट भरने के लिए थी। मजदूरी के लिए उस मंडी में अभावों से जूझते हुए लोग खुद का मोल भाव करते थे। मालिक और ठेकेदार के आने की राह देखते हुए मजदूर बैठा करते थे। कोई अपने घर के बाग बगीचे की सफाई के लिए तो कोई गारा सीमेंट धुलवाने के लिए इन मजदूरों को ले जाते थे। काम पाने की आशा में हाथ में एक कुदाल लिए दीनबंधु रोज जाकर इंसानों की मंडी में बैठ जाता था। कभी काम मिलता था तो कभी काम मिलता नहीं था। जिस दिन काम मिलता नहीं था उस दिन वह इंसानों की मंडी से निराश होकर घर लौटता था। पिछली रात बेटे की तबीयत बिगड़ जाने से वह तमाम रात सो नहीं पाया था, इसलिए उस दिन इंसानों की मंडी में देर से पहुंचा था। मजदूरों को काम में लगाने का समय गुजर चुका था। वहां पहुंचकर काफी देर तक इंतजार करता रहा, फिर भी उसे किसी ने बुलाया नहीं। काम मिलने की उम्मीद नहीं थी। एक पेड़ के तने से पीठ टेक कर दीनबंधु खड़ा रहा। सहसा एक ट्रैक्टर आकर वहां रुका। उसमें पहले से कुछ लोग बैठे हुए थे। ट्रैक्टर से एक आदमी उतर कर चौराहे के चारों ओर नजर दौड़ाने लगा। दीनबंधु ने उत्सुकता के साथ पूछा, किसे ढूंढ रहे हैं? उस आदमी ने कहा, मजदूरों को ढूंढ रहा हूँ। दीनबंधु के मन में खुशी की लहर उठने लगी। मन में असीम आनंद फैल गया। वह खुश होकर कह उठा, मैं एक मजदूर हूँ। उस आदमी ने कहा, तो फिर ट्रैक्टर में जाकर बैठो। दीनबंधु बिना देर किए ट्रैक्टर के पीछे लगी ट्राली पर चढ़ गया। फिर ट्रैक्टर चलने लगा। शहर के विभिन्न जगहों से मजदूरों को इकट्ठा करके उस ट्रैक्टर से लिया जा रहा था। मजदूर बातचीत कर रहे थे कि वे जिस काम के लिए जा रहे हैं वह काम एक दिन का नहीं है।
काफी दिनों तक चलने वाला है। दीनबंधु की आंखों में खुशी के आंसू छलक उठे। काफी दिनों तक काम मिलने वाला है। कल से उसे इंसानों की मंडी में हाजिर होना नहीं पड़ेगा। ट्रैक्टर उसके घर से आने के रास्ते पर ही जा रहा था, इसलिए दीनबंधु ने सोचा कि शायद उसके रहने की बस्ती के आसपास के इलाके में काम चल रहा होगा। कुछ ही देर में ट्रैक्टर जाकर उसकी ही बस्ती में पहुंचा। दीनबंधु की खुशी पल भर में ही दुख में तब्दील हो गई। ट्रैक्टर से उतरकर उसने जो दृश्य देखा उससे उसका दिल दहल उठा। उसकी बस्ती को ढहाने में ढेर सारे डोजर लगे हुए थे। घरों के असबाब सब इधर उधर बिखरे पड़े थे। ट्रैक्टर से आने वाले मजदूरों से कहा गया कि उस जगह को सरकार ने एक बहुराष्ट्रीय कंपनी को लीज में दे दिया है। वहां एक सुपरमार्केट बनेगा, इसलिए सरकारी जमीन पर गैर कानूनी ढंग से मकान बनाने वालों को हटाया जा रहा है। तुम लोग यहाँ काफी दिनों तक काम करोगे। यदि कंपनी चाहेगी मार्केट बन जाने तक तुम लोग यहाँ काम कर सकते हो। दीनबंधु के इंसानों की मंडी के लिए निकलने के बाद झुग्गी झोपड़ियों को ढहाने का काम शुरू हो गया था। तहस नहस हो चुकी झोपड़ियों की उस बस्ती के मलबों में दीनबंधु अपनी पत्नी बनिता और नन्हे बेटे टुकुना को ढूंढने लगा। काफी ढूंढने के बाद बनिता को एक बरगद के पेड़ के तले बैठा हुआ पाया। गोद में नन्हे बेटे को लिए वह सिसक सिसक कर रो रही थी। कुछ और सोचे बिना वह परिवार के साथ सीधा गांव चला आया था। बनिता को काफी समझाते हुए उसने कहा, तुम घर चला लोगी और बेटे की देखभाल भी कर पाओगे। मैं हर महीने रुपये भिजवा दिया करूंगा। उसके अगले दिन सुबह वह निकल पड़ा था सूरत के लिए। उस दिन वह पहली बार ट्रेन में बैठा था। पहली बार अपने प्रदेश से बाहर जा रहा था। उस दिन से उसकी पीठ पर मजदूर की मुहर लग गई थी। विजयनगरम स्टेशन नजदीक आने लगा। ప్రయాణికులు దయచేసి శ్రద్ధ వహించండి వాహన్ నంబర్ రెండు రెండు ఎనిమిది రెండు ఏడు ఏడు పూరి सूरत एक्सप्रेस తక్కువ సమయాలు ప్లాట్ఫామ్ నంబర్ నాలుగవ స్థానానికి వస్తాయని की घोषणा दीनबंधु के कान में बजने लगी। विजयनगरम स्टेशन में ट्रेन रुकी। हर एक ट्रेन के आरंभ और अंत में साधारण डिब्बे लगे रहते हैं। दीनबंधु संरक्षण वाले डिब्बे से उतरकर पीछे वाले साधारण डिब्बे में घुसा। पैर रखने की जगह नहीं थी। सीट के ऊपर सामान रखने की जगह लोग सटे हुए बैठे थे। कोई किसी पर लदा हुआ सो रहा था। कोई कोई बाईं तथा दाईं और लॉगेज रखने के शेड में औरत की साड़ी को झूले की तरह बांधकर उसमें सो रहे थे। दीनबंधु पाखाना के सामने खड़ा रहा। टिटिलागढ़ स्टेशन में कुछ यात्रियों के उतर जाने के बाद फर्श पर बैठने के लिए थोड़ी सी जगह मिली। बैठते ही उसका मन फिर एक बार गांव की ओर लौटने लगा। पिछले तीस वर्षों में उसने सूरत में कई घटनाएं देखी हैं। 1993 के सांप्रदायिक दंगे, 1994 की प्लेग महामारी, 2006 की भयंकर बाढ़ और 2020-21 की कोरोना महामारी की पहली और दूसरी लहर से खुद को बचा लिया है। कपड़े के कारखाने के मजदूरों की एक भिन्न दिशा है, जो अनिश्चितता, मानसिक तनाव, व्यस्तता और चिंताओं से भरी हुई है।
यहाँ लागों की सुविधा के लिए कई चीजें हैं, लेकिन मानसिक शांति नहीं है। इसलिए कहा गया है कि भारत में दो देश हैं, पहला है भारत और दूसरा है इंडिया। दीनबंधु इंडियन नहीं है, वह भारतीय है। भारतीयों की जगह गांवों में है। दूसरी ओर जो इंडियन है, वे शिक्षित और ऊंचे वर्ग के होते हैं। वे रहते हैं शहरों में। भारतीय जब इंडियन के शहर में आते हैं, तब वे आधुनिक शहरी जीवन के साथ कदम मिलाते हुए चल नहीं पाते हैं और उन्हें कई प्रतिकूल परिस्थितियों का सामना करना पड़ता है। शहरी लोगों में रुपयों के पीछे भागने की प्रवृत्ति ज़्यादा है। धन बटोरने के बावजूद शांति शहरी बाशिंदाओं से दूर रहती है। इंसान शहर में निसंग जीवन बिताता है। शहरी जीवन की व्यथाओं को पिछले तीस साल से वह अच्छी तरह झेलता आ रहा है। दीनबंधु ने मन में ढेर सारे सपने संजोए थे। अब की बार गांव आने के बाद वह फिर सूरत नहीं जाएगा। तमाम जीवन मजदूरी करके उसने पाँच एकड़ जमीन खरीदी है। अब उसमें वह सोने की फसल उगाएगा। नाती पोतों के साथ हंसी ठिठोली करके अपना दुख भूला जेगा। अधेड़ उम्र में गांव में चैन से रहेगा। शहर उसे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है। उसने बोरा बिस्तर बांध लिया था। तीस वर्षों से अपने पास रखा हुआ सामान गांव ले जाना संभव नहीं है। जितना सामान लिया जा सकता है, उतना भी साधारण डिब्बे में लेना संभव नहीं है। अपनी कंपनी के सभी मजदूर साथियों को उसने बता दिया था कि अब वह सूरत लौटकर दोबारा नहीं आएगा। नाती पोतों के लिए ड्रेस, पत्नी और बहुओं के लिए साड़ी, बेटों के लिए कपड़ा और कुछ मिठाइयाँ खरीदकर उसने अपना बोरा बिस्तर तैयार कर दिया था। कपड़े के कारखाने के मालिक को जाकर मन की बात बताई। मालिक ने आशीर्वाद देते हुए कहा, ગ્રામમાં જબ અને ત્યાં સુખી જીવન જીવો। મારી આशीर्वाद તમારી સાથે, अर्थात गांव में जाकर सुखमय जीवन जियो, मेरा आशीर्वाद तुम्हारे साथ है। वह खुश होकर स्टेशन पहुंचा। आरक्षण का टिकट लेकर जाने की तारीख का इंतजार करने लगा। जब हम उत्साह के साथ किसी चीज़ का इंतजार करते हैं, तब समय कछुए से भी धीमी गति से चलने लगता है। घड़ी की सुइयां इतनी धीमी चलती हुई लगती है ने कि मानो दुनिया का सारा आलस्य उनमें समा गया हो। आसमान को छूने वाली इमारतों, चौड़ी सड़कों और पंचतारका होटलों से भरपूर व्यापारियों का वस्त्र शिल्प शहर सूरत देश के सभी इलाकों के मजदूरों को निमंत्रण देता है। लेकिन इस शहर का एक और अंधकार से भरा हुआ चेहरा है, वो है मजदूरों के दुख और पीड़ा का। सूरत के पांडेसरा, उधाना इलाके में तापी नदी के किनारे की झोपड़पट्टियों में उसने दुख और पीड़ा के साथ एक मजदूर की जिंदगी गुजारी थी। हमेशा के लिए सूरत शहर को अलविदा कहने का मुहूर्त आ गया था दीनबंधु के लिए। वह दिन था दीनबंधु के जीवन का अंतिम मजदूरी का दिन। सुबह साढ़े आठ बजे का समय। दीनबंधु एक नंबर प्लेटफॉर्म में पहले ही पहुंच गया था और ट्रेन के इंतजार में था।
घोषणा हुई, यात्रीगण कृपया ध्यान दें, गाड़ी नंबर दो दो, आठ दो, आठ सूरत पुरी एक्सप्रेस शीघ्र ही प्लेटफॉर्म नंबर एक पर आ रही है। पाठक भी कृपया ध्यान दें। सिग्नल मिलने के बाद गाड़ी छूटने लगी थी। ट्रेन के झरोखे के बाहर अलविदा कहने के लिए कई हाथ लहराने लगे थे। विदा करने के लिए आए हुए साथियों के लहराते हाथों का फासला बढ़ता जा रहा था। थोड़ी देर बाद साथियों के जाने पहचाने चेहरे अब दिखाई नहीं पड़े। भुसावल, अकोला, वर्धा, नागपुर, भिलाई, रायपुर, विजयनगरम इस तरह एक के बाद एक स्टेशन को पार करते हुए ट्रेन आ रही थी उड़ीसा की ओर। एक एक स्टेशन को पार करते ही गांव की दूरी कम होती जा रही थी। आने वाले दिनों में गांव में गुजारा करने के सारे दृश्य दीनबंधु के मन में साफ उभरते जा रहे थे। जिस तरह चित्रित कलाकृति से ड्रेसिंग पेपर को धीरे धीरे हटाने के बाद चित्र साफ दिखाई पड़ने लगता है। वह कई बार सूरत से अपने गांव और गांव से सूरत आ जा चुका है, पर उस दिन के उन्माद को उसने पहले कभी महसूस नहीं किया था। घर, परिवार, पत्नी, बच्चे सबके होते हुए भी वह एकाकी जीवन जी रहा था। वह सोचता रहा कि उसके लिए शादी का मायने ही क्या था। क्या वह शारीरिक आवश्यकता ही थी जिसे आदर्श का मुकुट पहनाकर सम्मान प्रदान किया गया था? यदि पति पत्नी के आत्मिक मिलन की समीक्षा की जाए, तब विवाह आठ साल के बाद या पचास साल के बाद भी किया जा सकता है। अपनी पत्नी की बात सोचते हुए उसने गहरी सांस ली। अगले ही पल खुद को ढाढ़स बंधाते हुए कहा कि ठीक है, अब तो समय आ गया है अपनी पत्नी के साथ जीवन गुजारने का। सही समय पर ट्रेन ब्रह्मपुर स्टेशन में पहुंची। घोषणा हुई, यात्रीगण कृपया ध्यान दें, गाड़ी नंबर दो दो, आठ, दो सूरत पुरी एक्सप्रेस एक नंबर प्लेटफॉर्म में पहुंच चुकी है। पाठक भी कृपया ध्यान दीजिए। कितनी आशाएं लेकर दीनबंधु गांव लौटा था, लेकिन हुआ क्या? मन में अनेक आशा और आकांक्षाओं तथा बाकी जीवन के बेशुमार सपनों को लेकर दीनबंधु गांव जाने वाली बस में बैठा। उसने तमाम जीवन खुद मजदूरी करके धन कमाया है। सारा जीवन खूब मेहनत की है। एक बेटी और दो बेटों को पढ़ाया लिखाया है। उनका विवाह करवाया है। गांव में पक्का मकान बनवाया है। पाँच एकड़ की जमीन खरीदी है। अब वह अपने बचे खुचे जीवन को अपने प्रिय लोगों के साथ स्नेह और सम्मान के साथ बिताना चाहता है। जिस दिन दीनबंधु घर पहुंचा उस दिन परिवार में सब खुश थे। वह जो सब सामान लेकर आया था उसे दोनों बहुओं ने आपस में बांट लिया। कुछ दिनों बाद दीनबंधु को एहसास हुआ कि धीरे धीरे उसके प्रति घर के लोगों की श्रद्धा घटती जा रही है। दोनों बहुओं के बीच रसोई बनाने, झाड़ू बुहार करने, बर्तन मांजने और घर की साफ सफाई करने को लेकर झगड़ा चल रहा है। नाती पोतों के ट्यूशन की फीस, ड्रेस और मोबाइल को लेकर खींचातानी, खेत के बंटवारे को लेकर दोनों भाइयों में अनबन आदि कई कारणों से उसे अपना ही घर न जाने क्यों अजीब सा लग रहा था।
दोनों बेटे कम पढ़े लिखे हैं और बेकार हैं। दोनों बहुओं के ऐशो आराम के मनोभाव से व्यथित पत्नी बनिता सिर्फ घर के काम काज में लगी रहती है। खत्ते खत्ते शरीर कमजोर हो गया है, आंखें धंस गई हैं और शरीर छींचने लगा है। वे बीमार लग रही हैं। काफी कमजोर हो जाने के बाद भी उन्हें घर के काम से फुर्सत मिलती नहीं है। दीनबंधु की देखभाल करने के लिए भी उन्हें फुर्सत मिलती नहीं है। इसलिए उसे अपनी पत्नी से भी अपनेपन का अनुभव नहीं मिला। बेटे और बहू उनकी अवहेलना को लेकर कई बार उसने अपनी पत्नी को कहना चाहा है, पर कह नहीं पाया है। एक दिन दीनबंधु ने अभिमान में आकर पूछा कि तुम्हारे होते हुए भी मैं बहुओं का परोसा खाना क्यों खाऊं? पत्नी ने कहा, जब से तुम आए हो उस दिन से मेरी सेहत के बारे में कभी पूछा? जिस दिन मैं नई दुल्हन बनकर तुम्हारे घर आई थी, उसके कुछ दिनों के बाद ही तुम मुझे सारा जीवन अकेला छोड़कर विदेश में रहने लगे। तीन तीन बच्चों को पैदा करके मैंने उन्हें संभाला। दीनबंधु ने कहा, मैं क्या तुम्हारे पास आता नहीं था या कमाता नहीं था? साल में दो चार बार आता था। गांव में हमेशा के लिए रह जाता तो परिवार कैसे चलता? बच्चों की पढ़ाई लिखाई कैसे होती? ठीक है, जाने दो पहले की बातों को। अब तुम्हें क्या हुआ है? बनिता ने कहा, मुझे लगता है कि मैं शीघ्र ही मर जाऊंगी। इस तरह की अमंगल बातें करती क्यों हो? दीनबंधु ने खींचते हुए कहा। उद्धरण चिन्ह। बनिता ने कहा, सच में न जाने क्यों मैं इतना कमजोर महसूस कर रही हूँ, यह मैं भी समझ नहीं पा रही हूँ। सिर हमेशा चकराने लगता है, आंखों के सामने अंधेरा छा जाता है। बहू बेटे कभी अस्पताल लेकर नहीं गए। उन्होंने कई बार कहा है, सिर्फ बगल वाली दवाई की दुकान से गोलियां ले आकर अपनी जिम्मेदारी निभा लेते हैं। सोचा था तुम आने के बाद मेरी देखभाल करोगे, लेकिन कल अस्पताल जाएंगे, दीनबंधु ने धार बढ़ाते हुए कहा था। दोनों की बातचीत से एक दूसरे के प्रति मान मनोल साफ झलक उठी थी और दोनों के मन से वह मिट गई थी। उसके अगले दिन सुबह दीनबंधु अपनी पत्नी को लेकर सरकारी अस्पताल में पहुंचा था। डॉक्टर की रिपोर्ट देखकर दीनबंधु का चेहरा पीला पड़ गया। डॉक्टर की रिपोर्ट के हिसाब से बनिता को ब्रेन कैंसर हुआ है। वह अब ज़्यादा दिन जी नहीं सकती। फिर भी उसने आशा नहीं छोड़ी। राजधानी भुवनेश्वर ले जाकर बड़े डॉक्टर को दिखाया। सूरत से जो कुछ धन लेकर आया था वह थोड़े दिनों में खत्म हो गया। फिर यार दोस्तों से उधार लेकर पत्नी का इलाज करवाया। काफी कोशिशों के बाद भी पत्नी की जिंदगी बच नहीं सकी। पत्नी के इलाज के खर्चे के साथ साथ शुद्धि क्रिया का खर्च कोड़ पर खाज की तरह हो गया। कर्जा कैसे चुकाया जाएगा उसके लिए बहू बेटों को कोई परवाह नहीं थी। उनके हाव भाव से पता चल रहा था कि उन कर्ज के बारे में कुछ पता ही न हो। उनकी नज़र में दीनबंधु अपने परिवार के लिए धन कमाने की एक मशीन मात्र हो। दीनबंधु की मानसिक पीड़ा को कोई समझ नहीं पा रहा था। दीनबंधु को महसूस हुआ कि परिवार के लिए वह एक बोझ के अलावा और कुछ नहीं है। वह समझ गया कि खून और मन का संपर्क बिल्कुल अलग है। पिछले तीस वर्षों से परिवार से अलग रहने के कारण परिवार के सभी सदस्यों के लिए वह पराया हो गया है।
फिर भी उसने परिवार का हिस्सा बनने की कोशिश की थी। आधुनिक पीढ़ी के लिए अपने पारिवारिक जीवन में चली आ रही सामाजिक मूल्यबोध के लिए कोई स्थान नहीं है। सूरत से लौटकर परिवार के सदस्यों से उसे जो उम्मीद थी, वैसा कुछ नहीं मिला था। वह तमाम जीवन परिवार के सुख और स्नेह से वंचित था। तीस साल तक अकेला एक मजदूर का जीवन गुजारने के बाद वह अपने परिवार में लौटा था। आखिर उसे मिला क्या? अपने लोगों की आत्मीयता की तलाश में वह लौट आया था, लेकिन वह मृगमरीचिका और झूठे सपनों से कुछ अलग नहीं था। उसे ही अपनी पत्नी के इलाज के लिए तथा शुद्धि क्रिया के लिए किए गए कर्जे को चुकाना होगा। इसलिए दीनबंधु फिर से सूरत लौटने के लिए मजबूर था। जिस दिन वह सूरत जाने की तैयारी कर रहा था, उस दिन वह महसूस कर रहा था कि परिवार के सभी सदस्य काफी खुश हैं। सूरत के लिए वह दूसरी बार लौट रहा था। सूरत શહેર આપના કે સ્વાગત જાનાયા। મુસાફરો મહેરબાની કરીને નોંધ લેશો કે વાહન નંબર બે બે આઠ બે સાત પૂરી सूरत एक्सप्रेस પહેલાથી જ પ્લેટફોર્મ નંબર ચાર પર પહોંચ ગए છે। कोट। सिर्फ गांव और परिवार की बात सोचते हुए ट्रेन का उसका सफर खत्म हो गया था। रात के साढ़े दस बजे सूरत स्टेशन में उतरकर दीनबंधु ऑटो रिक्शा लिए अपनी उस पुरानी मजदूरों की बस्ती में पहुंचा। जिंदगी जिस रास्ते से लेना चाहती है, इंसान को उसी रास्ते से ही गुजरना होता है। कभी कभी जिंदगी क्या है उस पर चिंतन करने के लिए इंसान को मौका मिलता भी नहीं है। जिंदगी में जिसे सुख नहीं मिलता उसे सिर्फ कई तजुर्बे मिलते हैं। सुख की तलाश में बार बार गुमराह होकर भटका है दीनबंधु अपने जीवन में। जीवन में गुमराह होकर फिर एक बार दीनबंधु उसी जगह लौट आया है जहां दोबारा कभी वह लौटना चाहता न था। बस्ती में मजदूर खंजरी बजाते हुए भजन कीर्तन में मस्त थे। कोई एक बाबा गा रहे थे और बाकी सब दोहरा रहे थे। उसकी अंतरात्मा को समझने वाला कोई नहीं था। कोई नहीं था भाई, कोई नहीं था। उसके आंसुओं से भीगे अलिखित पत्र को पढ़ने वाला कोई नहीं था। कोई नहीं था भाई, कोई नहीं था। शब्दविहीन उसके मौन को कोई सुन नहीं पा रहा था। भाई सुन नहीं पा रहा था। इस दुनिया में वह अकेला आया है, अकेला जाएगा। अकेला जाएगा भाई, अकेला जाएगा। जिंदगी खुद के लिए जीना नहीं है। खुद के लिए नहीं भाई, खुद के लिए। जिंदगी एक वास्तविकता है, सपना नहीं है भाई, सपना नहीं। दीनबंधु को देखकर पहले से परिचित मजदूर साथी भजन कीर्तन।